हेलो एब्रिवान वेलकॉं तो में चैनल स्याओर विपय थक्षू फ्रेंस आज हम रिटेल के मड्यूल वी में चैप्टर नमट 4 का पार्ट 4 करेंगे फ्रेंस तो फ्रेंस चैप्टर है आपका कस्टमर रिक्वार्मेंट के बारे में और इस लेक्टर में फ्रेंस हम देखने के बारे में उसी के बारे में पढ़ना है तो customer requirement about service quality में हम देखेंगे कि basically क्या क्या चीज़े जो है customer expectation होती है कि bank से हमें वो service में मिलें तो service quality is what customer expect from bank and it has different dimensions तो service quality क्या है customer क्या चाहता है bank से बैंक से चाहता है कि जो भी उसको service provide की जाए उसमें quality हो हो है और यह service quality के different dimensions है जिसके बारे में हमें discuss करना है following are some of the requirements ठीक है following are some of the requirements expectation of customer about the service quality of the bank और नीचे कुछ requirement दी गई है या expectation दी गई है customer की service quality के बारे में तो उन्हीं के बारे में discuss करेंगे तो पांच तरीके की expectation या requirement है जो service provide की जाए उसमें tangibility होनी चाहिए reliability होनी चाहिए responsiveness होना चाहिए assurance होना चाहिए और empathy होनी चाहिए तो मतलब basically customer यह चीज़े expect करता है जब भी आप as a banker किसी customer को service provide करते हैं तो उसमें यह पांच quality होनी चाहिए आपके दौर जो service provide की जारी उसमें tangibility होनी चाहिए tangible means होता है जैसे हमने चाहिए जो location ने अच्छी है देखने में कैसी लगते तो टेंजिबिल्टी यह हो गई कि customer क्या expect करता है कि वह ब्रांच में बिजिट करें तो ऐसा नहीं कि ब्रांच में सफाई नहीं है clean होना चाहिए जितना अच्छी दिखेगी ब्रांच उतना ही उससे पसंद आएगा तो टेंजिबिल्टी यह होगी सब्सक्राइब करें कि हम देख रहे हैं आपका इसुर्ण करने कोशिस कर रहे हैं एस्वरेंस का मतलब होता है आपको दिल्वानी होगी मतलब कहने का आपको बिनम्रता से पेस आना होगा और जो भी सर्विसें उनको प्रोवाइड करना पड़ेगा अभी डिटेंड में तो यह है कुछ एक्स्पेक्टेशन कुछ रिक्वार्मेंट जो कस्टमर चाहते हैं बैंक से सर्विस क्वालिटी में सर्विस क्वालिटी में टैंजिबिल्टी होनी चाहे है यानि फिच्कल अच्छा होना चाहे है रियलाइबिल्टी होनी चाहे है यानि हम विस्वास कर सक एक्सपेक्ट करता है कस्टमर सर्विस क्वालिटी में अब इन पांचों के बारे में पढ़ेंगे पहला है टेंजिबिल्टी चाहता है कस्टमर कैसा चाहता है अप्येरंस आफ फिजिकल फिशल्टी एक्यूपमेंट प्रशनेल एंड कम्मिनकेशन मेट्रियल तो यह क्या ची गैशन के कैसा है और जो कम्निकेशन मेट्रियल य किर रहे हैं यह कर यह मतलब जो अच्छा या नहीं जिए हैं क्या बत्वाइब क्षिक्षिक्ष ऑगर के-बैंग यह क्रेडाशन एक जब नियुए मतलब की चेट्मेंट का का यह क्रेडिट कार्ट केस्ट्रमर को दिया क्या वह केस्ट्पर इससे ईजली समझ पा रहा है अगर आसानी से समझ पार है तो हमने टैंजबिल्टी वाली प्रापर्टी दे रखिये इस्टेटमेट कश्टमेर आसानी से समझपा रहा है या आपने bank account का statement रहता हैं इससे समझ पा रहा है तो इसका मतलब tangibility हमारे product में है हमारी services में tangibility है दूसरा आता है reliability ability to perform the promise service dependably and accurately मतलब reliability में यह होता है कि जो भी हमने promise किया हुआ है customer से उसको जो है हम अच्छे से निभापाएं accurately निभाएं और dependably निभापाएं तो वही होता है आपका reliability मतलब customer हमारे उपर reliable हो सकता है बिस्वास कर सकता है example देखे where an officer says that amount will be sanctioned in two days एक bank manager ने मान लिए या officer ने कहा कि दो दिन में आपका loan हम sanction कर देंगे तो क्या दो दिन के अदर में उसने sanction कर दिया क्या वह आपके साथ follow up करता है और आपको बताता है कि sir आपका loan sanction कर दिया गया है अगर ऐसा होता है तो समझ दिए कि हम rely कर सकते हैं ब्रांच के उपर बैंक के उपर भरोसा कर सकते हैं कि हाँ जो यह कह रहे हैं वो करते हैं is my credit card statement accurate क्या मैं इतना विश्वास करूँ कि जो मेरे credit card का statement है यह correct है accurate है तो अगर मेरे credit card का statement अगर correct है accurate है तो इसका मतलब मैं rely कर सकता हूँ और पता चला मैंने credit card का statement देखा और उस करेंगे विस्वास होना चाहिए कि जो भी आप सर्विसेस के लिए प्रामिस करें उसको आप डिलीबर करेंगे हैं ना विल्टी टुप फ़र्म प्रामिस डिपेंडेंट्ली अ कि करेंगे कारण कर देंगे करेंगे क्रयें वह वो आपको फोन करके बताता है इंफार्म करता है और रेलाई कर सकते हैं बैंक के ऊपर responsiveness response मिलना चाहिए हमने customer expect कर रहा है कोई चीज और हमें response देना होता है willingness to help customer and provide prompt service ठीक है तो responsiveness में क्या आता है customer चाहता है कि जो service provide की चाहिए उसमें responsiveness हो मतलब customer की help करने के लिए bank ready हो और prompt service provide करे उसको ऐसा नहीं है कि सुबह से line में लगे हैं तीन धंटे बीट गया और उसके बाद में आपने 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 काउंटर पाता है customer तो आप उसे मना कर देते कि आज यह काम नहीं होगा तो वह अच्छी बात नहीं होती है है तो responsiveness होना से बैंक की तरफ से कि willingness है help करने की प्रांट सर्विस प्रोबाइड करते हैं तो यह आता है अफ्रंट साबका रिस्पॉंसिवनेस में मैं देखा कि मेरे जो है बैंक की स्टेटमेंट में कुछ प्राबलम है तो क्या बैंक ने उसके उस निकाले एटीम से पैसे निकाले और पैसे साथ दिन के अंदर भी नहीं लोटे उसका अंद में कंप्लेंट की और उसके एगले दिन उसके पैसे अगर आ जाते है तो इसका मतलब responsiveness अच्छा है बैंक गलती से कट गए तो जो चार्ज जो है डेविट तरीके से डेविट किये गये थे क्या वो मेरे एकाउंट में दुबारा जो है रीक्रेडिट कर दिये गये हैं अगर ऐसा कर दिया गया है तो इसका मतलब बैंक मेरा responsive है फ्रंट्स उसके बाद में आता है प्रंस चाहता है कस कई सारी quality आते हैं एक तो competence होना चाहिए मतलब आप जो काम कर रहे है उसकी आपको knowledge होनी चाहिए प्रजेशन आफ रिक्वार्ड इसकिल और knowledge प्रफार्म सर्विस है जो बैंकर है उसको competence होना चाहिए मतलब कहने का यह है कि जो skill चाहिए उसको जो है बैंकिंग को चलाने के लिए वो उसके पास होनी चाहिए सर्विसस को प्रफार्म करने के लिए जो skill और knowledge की requirement है वो होनी चाहिए अगर ऐसा है तो customer को assurance प्रवाइड हो रही है कर्टिसी POLITNESS होनी चाहिए POLITNESS होनी चाहिए Gaye RE, S lease, Consideration & Friendliness of Contacts Personal जो लोग है Bank के branch के अगर लो variety होने चाहिए credibility विश्वसिनियता होनी चाहे क्या trust worthy ने about service provider हम bank के staff member पर या bank के branch पर हम विश्वास कर सकते हैं credibility होनी चाहे trust worthy ने इस मतलब कहने का मैं 50,000 जमा करके गया और मेरे खाते में 50,000 रुपए deposit कर दिये गए तो वो ठीक है मैंने 50,000 रुपए जमा किये और पता चला 45,000 रुपए ही मतलब मेरे मन में doubt नहीं होना चाहिए और किसी तरीके कर risk नहीं होना चाहिए अगर मैं bank से कोई service ले रहा हूं तो मुझे इस बात की assurance होनी चाहिए कि कोई tension लेनी की जड़ोत नहीं ना तो कोई risk है और नहीं कोई doubt करनी की जड़ोत है मुझे bank की branch पर या bank पर ठीक है पर तो courtesy में आता है कि लोग जो है मतलब मतलब आपके साथ अच्छा व्योहार करें customer के साथ अच्छा व्योहार करें पॉलाइटनेस हो respect हो consideration होना चाहिए friendliness होना चाहिए credibility का मतलब होता है बिश्वास नहीं था मतलब क्या हम trustworth ही माने service provider को जो bank का branch है उसके उपर विश्वास कर सकत हैं कई बार customer ऐसे आते हैं दो लाग तीन लाग रुपए ऐसे जमा करके चले जाते हैं और रसीद भी हमसे नहीं लेते हैं तो वैसे customer क्रेडिविल्टी है उनकी हमारे bank की branch पर trust है इसलिए तो ऐसा कर रहे हैं अधरोज कोई 10 रुपए भी छोड़कर के नहीं जाना चाहता ह है security भी प्रोवाइड होनी चाहिए उसको risk और जो है doubt नहीं होना चाहिए freedom होनी चाहिए इस चीज़ से customer को तो अगर यह सारी चीज़ें हम प्रोवाइड करने तो हम समझ लीजे हमने customer को assurance प्रोवाइड कर दी है आब आता है फ्रेंस empathy empathy का मतलब होता है फ्रेंस understanding the customer customer को समझन making an effort to know customer and their needs customer को समझना customer को समझना empathy होता है making an effort to know customers and their needs किसी customer को जानना और इसकी need को जानना empathy होता है फ्रेंस किसी दूसरे की feeling को महसूस करना होता है I have empathy for you मतलब कहने का मैं आपको आपकी जो feelings है आप दुखी है खुस है नाराज है जो भी है वह feeling को मैं महसूस अगर कर सको तो वह empathy होता है तो यहां पर banking के sense में empathy का क्या मतलब होता है कि customer क्या feel कर रहा है उसको महसूस करना अगर banker कर सके तो वह होता है आपका empathy तो understanding the customer customer को अगर यही है ना कि हम दूसरे की feeling समझने मतलब कि सामने वाला क्या चाहता है वह अगर हम जान जाए तो उसको राइट प्रोड़क्ट आफर कर पाएं उसका आद में access easily access होना चाहिए काम है तो आसा नहीं होना चाहिए कि मतलब हमें customer को कोई काम है तो आसानी से ब्रांच के person से contact ना परवाया कर पाए ब्रांच manager से ने contact परवाया तो ऐसा नहीं होना चाहिए अपरोच बिल्टी easily available होना चाहिए इज आफ कांटेक्ट आसानी से contact किया जा सके ठीक है communication एक लेते हैं अब आदमी कहा जाएगा दो हजार रुपए के लिए माल लीजिए अगर ब्रांच बगल में है तो ब्रांच चला जाएगा लेकिन अगर ब्रांच दो तीन किलोमेटर दूर है तो उस केस में कोई ऐसा कांटेक्ट वहां पर प्रोवाइड होना चाहिए एटियम पर और जब आङे कंटाकि हम अपर ऑप्रोचेबल होना चाहिए इसा नहीं है कि पता इन चला रहा है कि हमको किस से कॉंट्रेक्ट करना है ए पर नेपर रहा है किस से बात करनी कुछ इन सब्सक्राइब करने नहीं और और इंपरिजिए के तहते हम क्या करेंगे communication भी हमारी ऐसी होने चाहिए कि हम customer को information जो दें वो उसे easily समझ में आए और उसे informed रखना चाहिए जो भी changes हो रहे हैं उसके बारे में बराबर जानकारी देते रहना चाहिए इंपैथिक बार्ट है अगर debit card जब आप पढ़ें आप यह देखेंगे कि उसमें बताया गया है कि अगर कोई भी changes आपको चार्जेज में करने हैं तो पहले ही inform कर दीजिए customer को बाद में ना बताइए ताकि वो अगर उसे surrender करना चाहता अपना debit card तो वो कर सकता है सब्सक्राइब को समझना चैप्टर नमर एट होगा छे नहीं होगा छे है आपका credit scoring जिसमें सब्सक्राइब को समझना एफर्ट करना कि customer को जाने और उसकी आवसक्तों जाने यह empathy होती तो यह है फ्रेंस हमारी जो पांच नीड थी जो है अब आई होप आपको किलियर हो गया होगा कि customer क्या चाहता है सर्विस में quality चाहता है और इसके different dimensions है कुछ जो है following art of some requirements कुछ requirement है customer की या कुछ expectation है customer की expectation है या तो requirement है सर्विस के बारे में कि bank जो service provide करें वो tangible होनी चाहिए tangible reliable होना चाहिए responsiveness होना चाहिए assurance होना चाहिए empathy होना चाहिए तो यह इनके बारे में हमने detail में पढ़ा फ्रन देखिए tangibility का मतलब होता है कि physical appearance कैसी है branch अच्छी दिखनी चाहिए सुन्दर दिखनी चाहिए ऐसे समझ दीजिए bank की facility अच्छी है attractive है अगर है तो tangible है क्या मेरे credit card का जो statement है उसे मैं आसानी से समझ सकता हूँ अगर मैं समझ सकता हूँ तो यह जो tangibility है जिसे touch किया सकता है चुआ जा सकता है वो चीज अच्छी है इसकी कुल मला करके कहने मतलब यह है reliability जैसी promise किया जाए जैसा promise किया जा सर्विस को deliver करने को वह ऐसा ही deliver कर दिया जा तो उसे reliable कह सकते हैं हम कह सकते हैं कि क्या मेरे credit card का अगर एकुरेट है तो एक समझालब कि हम विश्वास कर सकते हैं भरुसा कर सकते हैं अफीसर ने कहा कि अगले दो दिन में हम आपका loan sanction कर देंगे तो क्या दो दिन में उसने sanction कर दिया और इस बारे में उसने आपको inform किया या नहीं किया तो यह अगर ऐसा कर दिया उसने यह reliability होती है यह विश्वास किया सकता है responsiveness का मतलब होता है आप promptly जो है respond कीजिए customer को service provide कर दिये है ना customer को help कर दिये होनी चाहिए customer को help करने की इच्छा होनी चाहिए हमारे इंदर ना तो मालिजे किसी कर बैंक स्टेटमेंट में customer के problem है तो कितने quickly जो है बैंक ने उसको resolve कर दिया इसी से पता चलता है कि बैंक responsiveness रखता है मेरे खाते से जो है चार्जर रंगली डेबिट हो गए थे तो क्या वह मेरे खाते में दुबार क्रेडिट प्रॉपर्ली कर दिये गए हैं अगर कर दिये गए हैं तो बैंक security का मतलब होता है विश्वास रखना trustworthiness हमारी सर्विसेश चोंहें उस पर trust कर सके customer security का मतलब होता है कि customer को कोई doubt नहीं होना चाहिए को रिस्क नहीं फील होना चाहिए इन सब चीजिए फ्री होना चाहिए यह इसरेंस का पार्ट हो गया empathy में customer को करना customer को महसूस करना कस्टमर की जरूरतों को महसूस करना empathic apart होता है इसमें communication भी आता है हम कस्टमर को inform करते रहेंगे time to time और ऐसी language में करेंगे जो आसानी से समझ करा है उसका आद में approachability होनी चाहिए easily हम customer को मतलब बैंक को approach कर सके ease of contact आसानी से होना चाहिए ऐसा ना हो कि हम मतलब customer बैंक से approach ही नहीं कर पा रहे हैं मिल ही नहीं पा रहे हैं जानकारी नहीं कठा पा रहे हैं अगर जुरूत पड़ती है तो ठीक है अब यहां पर कस्टमर की requirement जो होती है उसी के आधार पर हमने कोई service उस कस्टमर की requirement और satisfaction level के बीज में क्या connection है तो इसके लिए एक survey वगरा करवाया था एक organization ने तो उसी के बारे में हम पढ़ना है fulfillment of the customer requirement can be measured only from satisfaction level of the customer तो customer की requirement fulfill हुई या नहीं हुई इस बात को हम कैसे major कर सकते है satisfaction label के जरिए ही हम major कर सकते हैं customer ने requirement दी हमें home loan चाहिए हमने उसको home loan provide किया अब उस home loan से वो कितना satisfied है उसी के आधार पर ही हम देख सकते हैं कि हमने customer की requirement को fulfill हम कर पाए या नहीं कर पाए the satisfaction will emanate out of customer's experience of product and services offered by different bank तो जो satisfaction कहां से आता है customer का तो customer के experience आता है customer का experience उस product या service के बारे में कैसा है जो different इफरेंट बैंकों इसको product आफर किये है उसके बारे उसका experience कैसा है उसी से उसका satisfaction का पता चलता है कि हाँ वो satisfied है या नहीं है say hai the experiences में vary across bank like अभर जो experience है वो vary करता रहता है public sector bank में अलग experience होगा उसका प्राइवे्ट सेक्ठर बैंग में अलग experience होगा private sector में भी old और new generation के private sector bank होते हैं foreign bank तो मतलब कहने का तीनों तरीके bank होग है fems और अलग- short experience आपको सकता है पुबलिक श्क्रिप में आपका अलगए अलगए और फॉरेंग में अलग तो एक्षापल के लिए आप ब्रांच में जाते हैं और आपको कोई काम है लगई अपकी काम ने काम ऐसे संट जबाएंग भेठी पbon देखने के लिए बिठा दिया गया है तो मतलब इस तरीके से different experience आपका हो सकता है जो भी प्रड़क्ट और सर्विसेस आफिर किये गये हैं आज study conducted by leading research agency in past major customer service quality तो मतलब एक जो है मतलब एक कोई company है जिसने research एक research agency है जिसने पहले जो है customer service quality के बारे में एक survey conduct किया था ठीक है है जे reflection of meeting customers requirement revealed ठीक है तो इन्होंने क्या किया था customer service quality का एक survey किया था और survey में हमने यह देखने कोशिस की थी उन्होंने कोशिस की थी कि हम customer की requirement को कितना meet कर पा रहें कितना customer की requirement को हम fulfill कर पा रहें उसी चीज को major करने की कोशिस की गई थी तो कुछ जो इंट्रेस्टिंग findings है इस study की उसी के बारे में में यहाँ पर 7-8 पॉइंट देखेंगे पहली बात हो यह कि इस study ने लगभग 20,000 customer को कबर किया था ठीक है चाहे वह चारो टायर की branch से metro की ब्रांच थी अर्बन की ब्रांच थी से में urban ब्रांच थी rural ब्रांच थी तो सभी तरीके की ब्रांच उसे 20,000 कंश्टमर जो की saving account Colt holder उनको सामिल किया था 400 किस्टमर और लिए जो कि hm all ने और साड़े तीन को सामिल किया जिन्हें ठीट काड़ ले रक्ठाव एक दो इस में 20 1000 कस्टमर लिए गये सेविंग काड़ राधने उन objective of studies to major the customer service quality of the bank इस जो study थी जो research की गई थी उसका उद्दे से था major करना customer service quality bank bank की customer service की quality कैसी है उसको major करना और major कैसे किया इन्होंने इन्होंने क्या किया KPI बनाई की performance indicators बनाए और service quality पर और major the quality based on the KPI ठीक है तो इन्होंने क्या किया की performance indicators बनाए कि हम ये तीन चीजे देखेंगे तीन चीजे कौन सी overall satisfaction कैसा है education कैसी है और loyalty कैसी है और उसी के आधार पर ही decide किया कि मतलब service की quality कैसी है फिर से समझे इस study का objective क्या था customer service quality को major करना ठीक है और कैसे major किया KPI बनाई इन्होंने और इसी के आधार पर इन्होंने KPI के आधार पर ही जो है major किया quality को ठीक है कैसी quality की service provide हो रही है the measurement of the satisfaction was made on three basic parameter अब देखे satisfaction का जो measurement था वो तीन basic parameter के आधार पर किया गया पहला overall satisfaction customer का कैसा है दूसरा education क्या है और तीसरी loyalty कैसी है ठीक है तो overall satisfaction मतलब product से satisfied है या नहीं है advocacy क्या आप हमारे product के बारे में किसी और को भी जो है बताएंगे advocate बनेंगे हमारे लिए करेंगे और तीसरा है loyalty क्या आप हमारे bank के प्रति हमारे product के प्रति loyal है हमें छोड़कर तो जाएंगे तो इन तीन की parameter जो हमने बता है नहीं आपको KPIs तो यह की performance indicators जो थे आपके वह तीन की KPIs जो है फ्रंस यही थे इनहीं के आधार पर ही मतलब जज किया गया कि हाँ overall bank की service की performance कैसी है तो जब इन्हों ने rating की तो इन्हों ने देखा कि overall जो performance है वो healthy है ऐसा नहीं कि लोगों की negative thought है अब देखिए rating of on three overall measures are above 80% for all three product segment तो overall जो rating देखे गई तीन parameters overall satisfaction, education और loyalty तीनों चीजों को लिया गया तीन product लिये गया आपके saving account को लिया गया credit card को लिया गया और तीसरा लिया गया आपका home loan को इन तीनों product को ले करके और इन तीनों जो है आपके parameters को ले करके इन्होंने क्या किया measurement किया और पाया की 80% जो है overall satisfaction है इनका तीनों ratings on three overall measures are above 80% 80% से ऊपर जो है satisfaction overall satisfaction कितना है 80% education हमारे product की करेंगे 80% के आसपास लल्टी 80% के आसपास पाई गई फ्रेंट्स तो मतलब कहने का overall performance जो थी वह healthy ही थी ऐसा नहीं था कि लोग negative मान कर चल रहे हैं जब लोगों से पूछा गया कि क्या आपका experience जो है कि services improve हुई है और यह तो फिर जो है कुछ ना कुछ percent improvement हुई है तो यह भी पूछा गया customer से कि क्या आपका experience जो है बैंक के साथ change हुआ पिछले एक दो साल में तो दो बटा तीन यानि दो तीहाई लोगों ने यह कहा two-third people ने कहा customers ने कहा कि यह मतलब हमारी जो बैंक के साथ में experience वह इंप्रूव हुआ है यह थोड़ा बहुत तो इंप्रूव हुआ ही हुआ है अब almost nine out of the ten saving accounts and home loan holders नव जो saving account और home loan account holders थे दस में से नव लोगों ने excellent value in respecting bank offering है न तो दस customer में से नव कस्टमर ने जो की saving account और home loan account holder थे उन्होंने find किया कि excellent value in respective bank offering बैंक ने जो product offer किया हुआ है उसमें excellent value find की उन्होंने ठीक है तो मतलब कहने का 10 में से 9 customer यह मानते हैं कि जो बैंक का product है वह excellent है तो यह बहुत ही अच्छी चीज़ है ठीक है this score is significantly lower for credit card लेकिन credit card के case में लोगों की जो वह expectation है उस हिसाफ से हम match नहीं कर पा रहे है credit card के case में लोगों ने मतलब जो है score जो है lower था मतलब मान लीजिए 10 में से 4 customer यह 5 customer ने ही कहा कि मतलब overall हम excellent service पा रहे हैं ठीक है यानि credit card में क्यों बढ़ बड़ा बाकि सभी जगों पर ठीक है आन्दा satisfaction index satisfaction index पर पूरी तरह से कर देगे तो private sector bank saving account में lead करते हैं यानि saving account की सबसे बढ़िया सर्विस अगर आपको मिल रही है तो private sector bank से मिल रही है और credit card के लिए private sector bank से मिल रही है public sector bank जो है lead कर रहे है home loan में और foreign bank home loan और credit card में lead कर रहे हैं ठीक है तो 3 चीज़े हमने देखी एक तो हमने देखा saving account फिर हमने देखा home loan और हमने एक चीज और ली थी credit card ठीक है तो private अब देखे public sector bank home loan में lead कर रहे है public sector वाले saving account में और credit card में हमारे private sector bank वाले lead कर रहे हैं और home loan और credit card में हमारे foreign bank lead कर रहे हैं मतलब यह overall जब एक indexing की गई overall की मतलब पूरी industry में हम अगर देखें कि कौन से bank कौन से services जदा अच्छी provide करें तो उसकी findings है तो यह certain findings थी जिनको हमने यहां पर front discuss किया है hope आपको समझ में आया होगा कि यह क्या करना चाहा रहे थे यहां पर तो customer requirement or satisfaction label का अब आपको समझ में आया होगा कि customer की requirement है अगर उसको हम satisfaction देते हैं मतलब जो उसकी requirement थे उसको हमने fulfill किया अगर वो हमारे product से satisfy है तो फिर बहुत अच्छा है यही हमारी जरूरत होती है तो उसी के बारे में हम यहां पर discuss करने हैं तो fulfillment of customer's requirement can be measured only from satisfaction label of the customer तो अगर आपको यह देखना है कि आपने customer की requirement को fulfill कर दिया या नहीं कर दिया तो वह कैसे पता चलेगा तो customer के satisfaction label से पता चलता है जितना ज़्यादा customer satisfied है उतना ही समझ लिजे हमने उसकी requirement को fulfill कर दिया है ठीक है अब satisfaction आता कहां से customer का जो भी customer को आप product या service offer करते हैं उससे customer का experience होता और उसी से वह गाना सुनना चाता है उसको गाना सुनने का मतलब अच्छी आवाज आ रही sound quality अच्छी है video quality अच्छी है game खिलना चाता है विडियो क्वालटी अच्छी है तो फिर उसका satisfaction level अच्छा आता है तो वही है कि मतलब अगर आपको satisfaction level मिलेगा तो कहां से मिलेगा customer के experience मिलेगा customer ने product को यूज किया product or services को यूज किया और उसके आधार पर बताता है कि हाँ I'm overall satisfied कितने percent है इसलिए rating की जाती है प्ले स्टोर पर आप पांच मेंसे चार रेटिंग तीन रेटिंग क्यों देते हैं इसलिए देते हैं ताकि यह पता चल से कि प्रोड़क्ट कैसा है आपके experience के अधार पर ही ठीक है the experience में vary across banks लाइक अब बैक्ति का जो तो customer है उसका experience जो है अलग अलग बैंकों में अलग हो सकता है पब्लिक सेक्टर बैंक में अलग प्रावेट सेक्टर बैंक में अलग फॉरन बैंक में अलग हो सकता है तो एक study conduct की गए थी leading research agency द्वारा नाम नहीं बताया गया यहाँ पर लीडिंग research agency ने एक study conduct की थी customer service quality को मेजर करने के लिए ठीक है और एज ए reflection of meeting of customer की requirement को कितना fulfill कर पाते हैं उसी क्याधार पक कस्टमर सर्विस क्वालिटी को जो है कर्म किस्टमर की सर्विस quality को हम उसके satisfaction लेबल से major करना चाह रहे हैं अब इस study में बीस हजार customer हमने लिए थे saving account के चार हजार customer हमने लिए थे home loan के और साड़े तीन हजार customer लिए थे जो credit card holder है अब जो हमने customer लिए थे वो सारे टाइप की इस study का जो objective उद्दे से था वो customer service quality को मेजर करना था कि customer को service provide कर रहे हैं और उसको कैसे इन्होंने जज किया है KPI के दुरू किया उन्होंने की performance indicator बनाया तीन की performance indicator बनाए गए ओबराल सटिस्ट्रेक्शन कैसा है customer का advocacy कैसी है और loyalty कैसी है कि मतलब होता है आप किसी प्रोड़ा मनलब advocacy करना जैसे मेरा स्याइबी विथर सोक का जो channel है उसकी advocacy आप करेंगे या नहीं करेंगे क्या किसी दूसरे से आप मेरे चैनल के बारे में बताएंगे कि हाँ यह चैनल अच्छा है लोयल्टी मतलब आप मुझे छोड़ करके नहीं जाएंगे सिर्फ मेरे चैनल पर ही वीडियो देखेंगे तो यह होता है आपको मतलब जो मैंने वीडियो जोनाए है उसमें आपकी ओबराल सटिस्फेक्शन कैसी है तो यह तीन पैरामीटर्स थे जिस पर हर एक प्रोड़क्ट को हर एक प्रोड़क्ट को मतलब माप आ गया और जो findings आई है उसमें दिखाया गया कि रेटिंग सो हेल्दी ओबराल सब्सक्राइब में 80% का स्कूर अच्छी चीज है मतलब ऑबराल सटिस्फेक्शन कितना है कस्टमर का 80% है या उससे ज्यादा एड़केसी है 80% और लोयल्टी है 80% मतलब 80% कर कस्टमर लोयल रहेंगे अपने बैंक के प्रत तो यह अच्छी चीज है साथ ही यह भी पूछा गया कि क्या आपका बैंक के साथ में experience recently एक दो साल में पिछले एक दो साल में चेंज हुआ है तो दो बटा तीन या दो ती हाई टू थार्ड जो है कस्टमर ने कहा कि हाँ यह इंप्रूब हुआ है सर्विस एक्सपिरेंस हमारा इंप्रूब हुआ है या कुछ हद तक इंप दस में से नौ कस्टमर ने कहा कि जो बैंक ने हमें service प्रोवाइड की है वह excellent प्रोवाइड की है कोई दिकत नहीं है लेकिन यह स्कूर जो है काफी कम है credit card के case में customer जो है अपने बैंक की तारीफ उतना नहीं करते हैं अप्र प्र सटिस्पैक्शन इंडक्स में private sector bank ने बाज home loan की services बहुत अच्छी है और foreign bank में home loan और credit card की services सबसे अच्छी है तो कुल मिलागर करके credit card जो है यहां भी जुड़ा हुआ है यहां भी जुड़ा हुआ है private sector में credit card foreign bank में भी credit card हो गया public sector bank में home loan एक चीज है बाकी में एक को saving account एक को home loan मिल गया है ठीक है तो इसी के साथ में फ्रेंट्स हमारे यह लेक्षर यहां पर खतम होता है I hope आप लोग को समझ में आया होगा एक एक और topic रह जाता है फ्रेंट्स और उसी के साथ में यह chapter हमारा जो है अगले lecture के साथ ही हमारा इस chapter खतम हो जाए भर उसाथ और हमारे है आप जो कवडिए भूष्य झाथा मुझेंग nost जाते है